हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Akhilesh और आज मैं आपको studyvlog दिखाने जा रहा हूँ, जिसमें मैं पूरे दिन क्या करता हूँ, कैसे पढ़ता हूँ और क्या-क्या पढ़ता हूँ। तो चलिए इससे पहले आप मेरा टाइम टेबल देखिए। तो हमारा जो टाइम टेबल है वो दो सेक्शंस में डिवाइड है और प्रत्येक के चार-चार पार्ट हैं। चलिए फर्स्ट पार्ट मैथ्स से शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमने मैथ के साथ अपनी स्टडी को स्टार्ट कर दिया है और ये दिन के 12 से 1 बजे के बीच मैं मैथ्स को पढ़ रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स मैथ्स मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, इसलिए मैं मैथ्स से ही हमेशा स्टार्ट करता हूँ। फ्रेंड्स, मेरे पास डिजिटल क्लॉक नहीं है, इसलिए मैं इस घड़ी का सहारा ले रहा हूँ। जल्द ही मैं वो डिजिटल क्लॉक भी ले आऊँगा। सो फ्रेंड्स, अब और हमारा जो सेकंड देख सकते हैं कि आप, हमने यहाँ पर मैथ में क्या पढ़ा था, ये इंटीग्रेशन के कुछ क्वेश्चंस नहीं बल्कि मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लगाए थे, वो भी जो ए आई ट्रिपल ई आदि एग्ज़ाम में आ चुके हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे फर्स्ट सेशन के एंड के बाद मैं नीचे पानी पीने जा रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि ये मैंने पानी लिया और पीने के बाद छत पर वापस आ गया हूँ और फिर दोबारा से मैं स्टडी को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और यहाँ पर मेरा जो दूसरा सेकंड है वो एक से दो बजे के बीच चलने वाला है। तो यहाँ पर जो हमारा दूसरा सेशन है वो स्टार्ट हो चुका है एक से दो बजे के बीच। तो फ्रेंड्स, जो सेकंड सेशन में केमिस्ट्री की थ्योरी पढ़ रहा हूँ और उसे समझ रहा हूँ, हालाँकि मैंने पहले से पढ़ रखी है बट मैं रिवाइज़ भी कर रहा हूँ, क्योंकि जितना अधिक आप बार बार रिवाइज़ करेंगे उतना जो आपका कॉन्सेप्ट है वो कंटेस्ट होता जाएगा और आपको वो टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से समझ में भी आ जाएगा। सो जो हमारा दूसरा सेशन है वो एक से दो बजे के बीच में है। सो फ्रेंड्स, ये नहीं है कि मैं लगातार ही पढ़ता हूँ, मैं ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद फाइव मिनट्स का ब्रेक लेता हूँ, उसके बाद फिर अगेन मैं स्टडी को स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स आप ज़्यादा देर तक लगातार कंटिन्यूस स्टडी नहीं कर सकते, इसलिए आपको ब्रेक लेना भी अनिवार्य है। यहाँ पर हमारा दूसरा सेशन कंप्लीट होने के बाद जो तीसरा सेशन है वो तीन से चार बजे के बीच है और दो से तीन बजे के बीच मैंने रेस्ट लिया है। और यहाँ पर थर्ड सेशन में मैं फिजिक्स पढ़ रहा हूँ, जिस पर आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह अपने वाइट बोर्ड के सहारे से उसको बार बार रिवाइज़ कर रहा हूँ, क्योंकि आप जितना अधिक रिवाइज़ करेंगे और जितनी बार पढ़ेंगे उतना ही आपको अच्छा समझ में आएगा और जो आपका कॉन्सेप्ट वो आपका अच्छा बिल्ड हो जाएगा। इसलिए आपको रिवाइज़ करना बहुत अनिवार्य। अगेन जो हमारा थर्ड सेशन है वो लगभग आधा कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद मैं चार से पाँच बजे के बीच मोबाइल से मैथ्स को पढ़ूँगा। इसके बाद फाइव से सेवन के बीच मैं रेस्ट करूँगा, उसी में खाना भी मैं खा लूँगा क्योंकि मैं खाना जल्दी खा लेता हूँ। इसके बाद अगेन सात बजे से स्टडी को स्टार्ट करूँगा और जो हमारा थर्ड सेशन है वो लगभग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर रेस्ट टाइम चल रहा है। सो इस टाइम में मैं कुछ फ्रेश हो लेता हूँ। पाँच से दस मिनट के लिए स्टडी से हटने के बाद आपका जो माइंड है वो फिर से एनर्जेटिक हो जाता है और यहाँ पर जो मेरा फोर्थ सेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, जो चार से पाँच बजे के बीच है, जिसमें मैं मैथ्स को पढ़ रहा हूँ और वो भी मोबाइल की। अगर आपको प्रॉपर और सही स्टडी करनी है तो आपको दिन का और वीक और मंथ का जो स्टडी प्लान है वो अवश्य बनाना चाहिए, क्योंकि उससे फ्रेंड्स जो आपका जो माइंड है वो आपके टाइम टेबल की ओर एकाग्र होता रहता है, जिसके कारण आप अच्छी तरीके से स्टडी कर पाते हैं। जिस सब्जेक्ट से आपको डर लगता है, आपको समझ में नहीं आता है, उस सब्जेक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, जिससे कि आप उस सब्जेक्ट में माहिर हो जाए। फोर्थ सेशन ख़त्म होने के बाद मैं पाँच से सात बजे के बीच एक लॉन्ग ब्रेक लूँगा, जिसमें मैं उसी में ही डिनर कर लूँगा और हमारा जो घर का काम होगा मैं उसे भी करके अगेन स्टडी को स्टार्ट करूँगा। सो जो हमारा फिफ्थ सेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, जो सात से आठ बजे के बीच है, जिसमें मैं जो ऑल सब्जेक्ट मैंने पढ़े थे उसको रिवाइज करूँगा। रिवाइज़ करने का जो बेस्ट तरीका है वो है आप ज़्यादा से ज़्यादा लिखिए, जितना आप लिख सकते हैं उसे लिखिए, क्योंकि लिखने से याद करने से ज़्यादा याद होता है और आपकी जो हैंड राइटिंग है वो भी इम्प्रूव होती है। अगेन जो हमारा अगला सेशन है वो आठ से नौ बजे के बीच में, जिसमें मैं मैथ्स को अगेन पढ़ूँगा, क्योंकि आप मैथ्स की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी कम है, इसलिए कहा जाता है कि math is depend on practice. अगर आपको सफल होना है तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के आप कुछ नहीं कर सकते। इसलिए फुल डेडिकेशन के साथ स्टडी कीजिए और अपने माँ बाप का नाम रोशन कीजिए। और यहाँ पर हमारा फिफ्थ सेशन कंप्लीट हो चुका है और हमारा सिक्स सेशन स्टार्ट होने वाला है, जिसमें मैं मैथ्स को पढ़ने वाला हूँ। और हमारा जो सिक्स सेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, जो आठ से नौ बजे के बीच चलेगा। सो फ्रेंड्स, हम अपने कंबल को भी ओढ़ लिया है, क्योंकि हम यहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर बहुत ठंड पड़ रही है, लगभग सात से आठ डिग्री सेल्सियस है जो टेम्परेचर रहता है। और मेरा जो रूम है वो छत पर बना हुआ है, जिस कारण बहुत हवा आती है और ठंड भी लगती है, इसलिए मैं अपने कंबल को ओढ़ लिया हूँ। यहाँ पर जो हमारा सिक्स सेशन चल रहा है वो आधा हो चुका है। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूँ कि मैं ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद फाइव मिनट्स का ब्रेक लेता हूँ और उसके बाद अगेन स्टडी को स्टार्ट करता हूँ, जो हमारा सिक्स सेशन है। इस सेशन का जो रेस्ट टाइम है वो मैंने दस मिनट पहले से ही ले लिया था, क्योंकि मुझे भूख लग रही थी और जो मेरा रेस्ट टाइम है नौ से दस बजे के बीच वो भी स्टार्ट होने वाला था।
इसलिए नौ से दस बजे के बीच खाना खाकर और रेस्ट कर अगले सेशन के लिए तैयार हो चुका हूँ, जो दस से ग्यारह के बीच स्टार्ट होगा, जिसमें मैं फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स लगाऊँगा और डेरिवेशंस को भी सॉल्व करूँगा। और फ्रेंड्स, ये सेशन लास्ट सेशन है, इसके बाद जो हमारा studyvlog है वो एंड हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा studyvlog पसंद आए तो please like share and comment कीजिए। और अगर आपको हमारे इस रूम का एक्सप्लेनेशन चाहिए फुल डिटेल में तो आप हमें कमेंट कीजिए।